आज हम बात करने वाले हैं पुरुषों में एक बहुत कॉमन समस्या की पुरुष गृंती से रेलिटिप पुरुष गृंती सबी पुरुषों में होती है और यह उमर के साथ में धीले-धीले पिशाब के रास्ते को डबा दी है इससे होने वाले समस्याइं जैसे common पेशाब की धार कमजोर होना, पेशाब के लिए जोर लगाना, पेशाब की धार के लिए इंजार करना ये रहती हैं इनके इलावा बार-बार पेशाब जाना, रात को बार-बार पेशाब के लिए उठना या तुरंद पेशाब जाने की समस्या, ये भी कुछ इसके common symptoms हैं. इनिशल ट्रीटमेंट इसका शुरुवाती ट्रीटमेंट मेडिसिन से रहता है, मेडिसिन अगर काम नहीं कर रही हैं, या किसी कारण से सूट नहीं करती, साइड इफेक्स जादा हैं, या मेडिसिन मरीज लंबे टाइम तक लेना नहीं चाहता, या हमें जाच में कुछ ऐसी जो कि अंदर किड्नी पेशाब की थैली इनके उपर बड़ी समस्या कर रही हैं, तो उपरेशन की जरुत पड़ती है, जब उपरेशन का निर्णा ले लिया जाए, तो मरीज की उपरेशन के लिए फिटनेस जाच की जाती है, उपरेशन का नाम टी यू आर्पी प्रोसीज प्रोस्टेट को बहुत छोटे टुकडों में काटकर नॉर्मल पिशाब के रास्ते से निकालते हैं, यह उपरेशन के नीचे सुन करके पाइनल एनस्तीजिया में किया जाता है, उपरेशन में अंदाजे से करीब 60-90 मिनिट का समय लगता है, उपरेशन के बाद पिशाब क रास्ते में नली रखी जाती है, करीब 4 गंटे बाद में मरीज को खाना पीना शुरू कराया जाता है और अस्पताल में करीब 24 गंटे तक और रखा जाता है, डिस्चार्ज के टाइम पर अगर मरीज बिलकु ठीक हैं, खा पी रहे हैं, तो हम नली के साथ में घर भी रचते हैं, करीब साथ दिन बाद बुला करके नली निकाल करके पिशाब चेक किया जाता है, और सब कुछ ठीक होने पर अगला फालो अप करीब अंदाजे से एक महीने पर किया जाता है,